यस बेटा, आज हम करेंगे हमारी एक्सरसाइज 5.5। इसमें क्या है, हम करेंगे prime numbers and composite number. Prime number होते हैं जो सिर्फ क्या है, वन से डिवाइड होते हैं, ठीक है। For example two, three, five, seven, eleven, thirteen, ये है सिर्फ वन से डिवाइड होते हैं, इनका कोई फैक्टर नहीं होते हैं। नेक्स्ट होते हैं कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर होते हैं जिनके बहुत ज्यादा फैक्टर हों, या फिर नॉर्मली हम लोग कह सकते हैं ये क्या है, किसी से भी डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जैसे हमें दिया हुआ है, कुछ हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए हुए हैं। जैसे टू क्या है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है, सबसे छोटा जो प्राइम नंबर है जो किसी से डिवाइड नहीं होता वो कौन है, टू है। नेक्स्ट है two is a only even prime number, और टू क्या है, ओनली ऐसा प्राइम नंबर है जो क्या है, इवन है। टू एक इवन नंबर भी है और एक क्या है, एक प्राइम नंबर है। One is neither a prime और नोर अ ओड। वन जो है वो ना तो क्या है प्राइम नंबर है, ना ही क्या है ओड नंबर है। ये डिवाइड तो सबसे होता है और ये क्या है, ओड भी नहीं है। All even numbers except two are composite. सभी जो इवन नंबर होते हैं वो क्या होते हैं, कंपोजिट नंबर होते हैं, टू को छोड़कर। सिर्फ टू ही ऐसा है जिसका कोई डिवाइड, जिसके कोई फैक्टर्स नहीं होते हैं। उसके अलावा सभी जो इवन नंबर होते हैं उनका क्या होते हैं, फैक्टर्स होते हैं, उनको डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट है three is the smallest odd prime number. तो सबसे छोटा जो ओड प्राइम नंबर है वो कौन सा है, थ्री है। ओड प्राइम नंबर थ्री है एंड टू क्या है, इवन प्राइम नंबर है सबसे छोटा, ठीक है। अब देखिए एक्सरसाइज 5.5, इसमें क्या है, write all the prime number between the given numbers. आपको प्राइम नंबर बताने हैं जो किसी से डिवाइड नहीं होते हैं। आपको थर्टीन से लेके लास्ट क्या है फोर्टी वन के बीच में नंबर्स बताने हैं। थर्टीन के बाद कौन सा होता है, थर्टीन के बाद होता है सेवनटीन जिसके कोई फैक्टर नहीं होते हैं। उसके बाद नाइनटीन, ये भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। उसके बाद ट्वेंटी वन होता है तो उसे राइट नहीं करेंगे, लेकिन ट्वेंटी थ्री नहीं होता है तो ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फाइव होता है, ट्वेंटी सेवन भी होता है, और उसके बाद ट्वेंटी नाइन, ये भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। उसके बाद थर्टी वन, थर्टी वन भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। थर्टी वन के बाद लास्ट क्या है थर्टी सेवन, ये भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। अब नेक्स्ट है बेटा टू टू कहाँ तक है, नाइनटीन तक। इसमें देखिए टू टू नाइनटीन के अंदर देखिए, इसमें टू के बाद क्या आएगा, टू सबसे छोटा है, उसके बाद थ्री, थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद सेवन भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। Then nine होता है इसलिए नाइन का नहीं रिटर्न करेंगे। इलेवन, इलेवन के बाद थर्टीन, उसके बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन को नहीं राइट करेंगे क्योंकि वो थ्री से भी डिवाइड होता है, फाइव से भी डिवाइड होता है। तो उसके बाद आएगा सेवनटीन, ये भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है हमारा फोर्टी वन टू सेवेंटी वन तक है। फोर्टी वन के बाद कौन सा नंबर है जो डिवाइड नहीं होता है, फोर्टी वन के बाद आता है फोर्टी थ्री, ठीक है, ये भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। फोर्टी फाइव नहीं राइट करेंगे क्योंकि नाइन मल्टीप्लाई फाइव क्या होता है, फोर्टी फाइव होता है। Then forty seven, वो भी डिवाइड नहीं होता है। उसके बाद उसके बाद आएगा बेटा फिफ्टी थ्री वो भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। फिफ्टी थ्री के बाद फिफ्टी तो फिफ्टी थ्री के बाद क्या आएगा? फिफ्टी फाइव भी डिवाइड हो जाता है फिफ्टी सेवन भी हो जाता है, उसके बाद आएगा फिफ्टी नाइन फिफ्टी नाइन के बाद सिक्सटी वन किसी से डिवाइड नहीं होता है एंड लास्ट सिक्सटी थ्री तो होता है, इसलिए उसको नहीं राइट करेंगे, उसके बाद आएगा सिक्सटी सेवन ठीक है? अब नेक्स्ट देखिए नाइनटीन टू हमें रिटर्न करना है बेटा फोर्टी सेवन के बीच में। अब देखिए नाइनटीन के बाद क्या आएगा? नाइनटीन के बाद ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री के बाद ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी नाइन के बाद thirty one then thirty seven thirty seven के बाद थर्टी नाइन नहीं राइट करेंगे क्योंकि वो डिवाइड हो जाता है, उसके बाद आएगा फोर्टी वन वो डिवाइड नहीं होता है और फोर्टी वन के बाद आता है फोर्टी थ्री वो भी किसी से डिवाइड नहीं होता है। ठीक है? ये हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन हुआ है इसके अंदर। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है? In circle all the composite numbers आपको कंपोजिट नंबर के ऊपर क्या करना है? सर्कल करना है। कंपोजिट नंबर होते हैं जो डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है? वो किसी भी नंबर से क्या हो जाते हैं? डिवाइड हो जाते हैं। अब देखिए थ्री क्या है? प्राइम नंबर है तो इसको नहीं करेंगे। कंपोजिट नंबर है फ़र्स्ट हमारा नाइन ठीक है? नाइन होता है थ्री मल्टीप्लाई थ्री तो ये भी हो जाता है। Then eight eight क्या होता है? फोर मल्टीप्लाई एट तो ये भी डिवाइड हो जाता है। नेक्स्ट है बेटा सिक्स सिक्स क्या हमारा कंपोजिट नंबर उसके बाद क्या आएगा? फाइव एंड इलेवन नहीं होते हैं, उसके बाद होता है ट्वेंटी वन ये भी डिवाइड हो जाता है। ट्वेंटी वन के बाद आएगा नाइन्टी टू ये भी क्या है? सबसे डिवाइड हो जाते हैं। नाइन्टी टू के बाद क्या आएगा? सेवेंटी सिक्स ठीक है? सेवेंटी सिक्स के बाद आता है forty five then forty twenty two and then thirty nine ये नंबर हैं जो किसी भी नंबर से क्या हो जाते हैं? डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है? अब हमारा नेक्स्ट हम देखिए। यस हमारा सम नंबर थ्री है। आपको क्या करना है? फ़र्स्ट ट्वेंटी कंपोजिट नंबर करने हैं, जो क्या फोर्टी से स्टार्ट होते हैं। तो कंपोजिट नंबर होते हैं जो डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है? तो इसके अंदर फोर से स्टार्ट करना है तो कंपोजिट नंबर राइट कीजिए। कंपोजिट नंबर तो कौन कौन से आएँगे? फोर से स्टार्ट करके। पहले आ जाएगा फोर, उसके बाद six, then eight, nine nine भी होता है डिवाइड क्योंकि थ्री मल्टीप्लाई थ्री होता है। उसके बाद टेन टेन के बाद क्या आएगा? ट्वेल्व ट्वेल्व के बाद फोर्टीन फोर्टीन के बाद क्या आएगा? फिफ्टीन, then sixteen sixteen के बाद आता है एटीन एटीन के बाद twenty twenty one twenty one twenty one twenty one आएगा क्योंकि थ्री मल्टीप्लाई सेवन का होता है twenty one then twenty two twenty two के बाद आता है ट्वेंटी फोर Then twenty five, twenty six, उसके बाद आता है ट्वेंटी सेवन नहीं है, ट्वेंटी सेवन, क्योंकि थ्री मल्टीप्लाई नाइन क्या होता है twenty seven, then twenty eight, twenty eight के बाद क्या आता है थर्टी, एंड लास्ट कौन सा थर्टी टू। तो ये हमारे फर्स्ट ट्वेंटी कंपोजिट नंबर हैं जो क्या है फोर से स्टार्ट किए हैं। तो ये आपकी एक्सरसाइज हो चुकी है, ये आप अपनी फेयर नोटबुक के अंदर राइट करेंगे। Thank you.